नमस्कार दोस्तों मेरा नामे था आप देख रहे हैं गैजिट्स फॉर यू और आज हम आपके लिए लिखे आए हैं तीन फोन का स्पीड टेस्ट जो की आल्मोस्स सिमिलर प्राइज में हैं सब्सक्राइज करते हैं तो चलिए करते हैं स्पीड टेस्स और पता लगाते हैं कि कौन सा फोन ज्यादा फास्ट है इन तीनों में से तो सबसे पहले आप देख सकते हैं मैंने applications डाली हुई हैं तीनों phones में similar और अब इस stopwatch की जरी हम देखेंगे कि कौन सा फोन सारी application को जल्दी से open कर लेता है तो शुरुआत करते हैं पहले हम Moto M से और उसके बाद देखेंगे Vivo V5 और उसके बाद देखेंगे G7 Prime तो स्टार्ट करने से पहले हम आपको बताते हैं कि हमने तीनों phones में same Wi-Fi connect किया हुआ है आप देख सकते हैं कि तीनों phones में आपको same Wi-Fi connect किया हुआ मिलेगा तो अब हम कर रहे हैं इसका speed test, comparison, कौन सा फोन जल्दी open कर लेता हैं सारी apps को तो स्टार्ट करते हैं Moto M के साथ में तो Moto M ने सारी application को complete किया है रहे है टू मिनर्स 37 सेकेंड में और अब हम जाएंगे वीवो वी फाइब की तरफ इसेकें जाएंगे बाटेड़ाल और वीवो वीफाइब ने किया है सारी एप्लिकेशन को कम्प्रीट टू मिनट्स और 48 सेकंड्स में जबकि मोटो एम का था टू मिनट्स 37 सेकंड्स तो यहां पे इन दोनों में से मोटो एम विनर है और अब देखेंगे हम जेसेवन प्राइम पे यह क्या स्पीड होता है तो स्टार्ट करते हैं हम जेसेवन प्राइम पे We are heroes tonight तो ये था जे सेवन प्राइम का स्पीड आप देख सकते हैं कि मोटो एम और जे सेवन प्राइम दोनों ने ही 2 मिनिट्स और 37 सेकंड में खतम किया इन सारी अप्लिकेशन को जबकि वीवो ने टाइम लगाया 2 मिनिट्स 48 सेकंड तो यहाँ पर जो विनर है मैं काऊंगा वीवो वीवाइब को इग्नाउर करें यही आपको बसंद आया होगा तो लाइक कीजे इस वीडियो को शेयर किजिए अपने दोस्तों के साथ और कमेंट कीजिए अगर आपको कोई क्वेरी या फिर सजेशन होतो हो आगे कैसे वीडियोज देखने के लिए इस बटन पे क्लिक करना ना बूलें इस बटन पे क्लिक करके आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं और आगे के अपडिस ले सकते हैं तो आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत दन्यवाद हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियो में तब तक लिए आपकी दिन शुब रहें